नमस्कार एंड गुड मॉर्निंग। मैं श्रीकांत चौहान आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत करता हूँ। आज मार्केट पार्टिसिपेंट्स को फर्स्ट हाफ में आरबीआई के स्टेटमेंट का इंतज़ार रहेगा। On the other side in the second half market participants FOMC के लाइकली आउटकम पे रिएक्ट करते हुए नजर आएंगे। हमें लगता है कि इसी वजह से मार्केट आज एक नैरो रेंज में ट्रेड करते हुए नजर आएगा, वॉलेटाइल रहेगा। 18,050 जो कल के इंट्राडे लोवेस्ट लेवल्स थे, ये मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स रहेंगे। 18,175 जो कल के हाईएस्ट लेवल्स थे, ये मार्केट के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बने रहेंगे। और पिछले कई दिनों में हमने देखा है कि प्रीवियस हाई को क्रॉस करने के बाद ही मार्केट में एक हलचल आती है, अदरवाइज मार्केट उसी रेंज में ट्रेड करते हुए नज़र आता है। तो ऑन एक्सपेक्टेड लाइन हमें लगता है कि मार्केट अगर 18,175 के लेवल्स को क्रॉस करता है तो आप बिल्कुल वहाँ पे कुछ लॉन्ग पोजीशंस बना सकते हैं। 18,250 से लेकर 18,300 के लेवल्स उसके बाद मार्केट अचीव कर सकता है। और अगर मार्केट यदि 18,175 के लेवल्स को क्रॉस करने में अगर चूकता है तो फिर वापस हम एक बार 18,050 या 18,000 के भी लेवल्स इंट्राडे में देख सकते हैं। बैंक निफ्टी में भी 41,500 और 40,500 इसी रेंज में ट्रेड करते हुए नज़र आ सकता है। और 41,500 के ऊपर अगर बैंक निफ्टी ट्रेड करने में अगर कामयाब होता है तो फिर 41,800, 850 के लेवल्स वापस अचीव कर सकता है। 41,850 के ऊपर हमें लगता है या 800 के ऊपर हमें लगता है कि मार्केट में एक अच्छा खासा बैंक निफ्टी में टेक्निकल ब्रेकआउट बनेगा जो बैंक निफ्टी को 42,800 तक भी लेके जा सकता है। सेक्टर स्पेसिफिक अगर ध्यान देना है तो मुझे लगता है कि फाइनेंशियल स्टॉक्स करेक्ट हो चुके हैं, थोड़ा और अगर करेक्शन अगर मिलता है तो वहाँ पे कुछ खरीदारी बन सकती है, लेकिन फोकस में रहेंगे मेटल कंपनीज, क्योंकि हमने कल ग्लोबल मार्केट्स में एक अच्छा खासा तेज़ी का ट्रेंड देखा था कमोडिटीज़ में, स्पेशली कॉपर, एल्यूमिनियम, यहाँ पे हमने निकल, इन सब स्टॉक्स में अच्छी तेज़ी देखी थी, तो शायद इन सब कमोडिटीज़ में अच्छी तेज़ी देखी थी और इसी वजह से हमें लगता है कि यहाँ पे कुछ एक हम तेज़ी का ट्रेंड देख सकते हैं। साथ ही साथ हमें लगता है कि सीमेंट कंपनीज यहाँ पे भी अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट बिल्टअप हुआ है, वहाँ पे मोमेंटम बनना चाहिए। और इसके अलावा हमें लगता है कि कुछ टेक्नोलॉजी कंपनीज में भी विथ अ पोजिशनल व्यू खरीदारी हो सकती है, क्योंकि एफ आई एस की बाइंग कंसिस्टेंटली बढ़ते जा रही है और uh, कल के दिन में भी एफ आई एस ने मोर देन 2000 करोड़ मार्केट में इन्वेस्ट किए। तो ब्रॉडली हमें लगता है कि इस मार्केट में डाउनसाइड वैसे प्रोटेक्टेड है, but at the same time market एक अपने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के करीब जा रहा है, तो यहाँ पे हमें स्टॉक स्पेसिफिक रहना काफ़ी ज़रूरी है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आप सभी से आज के लिए विदा लेता हूँ। आप सभी के लिए आज का दिन मंगलमय रहे। धन्यवाद।